सो हेलो एवरीवन तो आज से मैंने आप लोगों के लिए एक और नई सीरीज़ चालू कर दी है जीके की सीरीज़ जिसमें हम लोग डेली कुछ जीएस के क्वेश्चंस देखेंगे। ठीक है, चाहे ज्योग्राफी हो हिस्ट्री हो, जो कि आपके रेलवे एग्जाम्स हो, चाहे navy एग्ज़ाम हो, सभी के लिए, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो यूपी पुलिस सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो मेक श्योर हर क्वेश्चन को ढंग से कहिए। देखिए, इनका जो pdf है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इनको डाउनलोड करके पहले खुद से ट्राई कर सकते हो और फिर वीडियो को देखिएगा अपना आंसर चेक करने के लिए कि आपने जो किया वो सही है या फिर नहीं। और एक बात और कि जैसे कि ये टाइम हम लोग का मैथ्स का होता है, अभी मैथ्स की वीडियो आनी थी तो उसका आप चिंता मत कीजिए, वो मैं कल सुबह पोस्ट कर दूंगा वीडियो, ठीक है, क्योंकि इसको लाना भी ज़रूरी था। जो जीके हम लोग का काफ़ी काफ़ी दिन से नहीं, काफ़ी दिन क्या ही हम लोग का पहला वीडियो है। और जो मैथ है वो अब कल, जो मैथ की वीडियो है आपको कल मिल जाएगी सुबह, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि the famous lagoon lake of India is. तो भारत का जो फेमस लगून लेक, देखिए अब लगून लेक होता क्या पहले यही समझ लीजिए। तो लगून लेक वो लेक होता है जो समुद्र के किनारे हो लेक। अब लेक आप समझते हो छोटा सा एक होता है पार्ट वाटर का, तो वो जो वाटर का पार्ट होता है, एक ऐसा लेक जो कि समुद्र के किनारे सिचुएटेड हो, उसको बोलते हैं लगून लेक, सिंपल, ठीक है। अब ये फेमस क्यों है, ऐसा क्यों बोला गया, तो पहले इसका तो आंसर बता देता हूँ। इसका है second option, B option Chilika lake, ये पड़ता है उड़ीसा में। तो अब ये फेमस क्यों है? ये फेमस इस वजह से है क्योंकि ये ब्रैकिश वाटर लेक है, खारे पानी का ये लेक है, इस वजह से ये फेमस है इंडिया में। तो सेकंड ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन है वेयर is Raisina hills. तो रायसीना हिल्स कहाँ पर है, तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है राष्ट्रपति भवन है सिचुएटेड, जहाँ पर राष्ट्रपति भवन है वहीं पर ये रायसीना हिल्स है। फिर अगला क्वेश्चन है थर्ड नंबर के, which of the following passes lies in the Sutlej valley, यानी कि कौन सा दर्रा है, पास है जो कि सतलज वैली में पड़ता है। तो आपके ऑप्शन है नाथुला, जालेपला, शिपकीला या फिर शिराबंत शिराबथंगा। तो सही आंसर है इसका थर्ड ऑप्शन शिपकीला। ये शिपकीला पास हिमाचल प्रदेश में पड़ता है और यहीं से सतलज रिवर जो है भारत में, इंडिया में एंटर करती है, ठीक है। फिर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, fourth number, where is Khyber pass situated. तो खैबर पास कहाँ पर है? ऑप्शन है भूटान, बांग्लादेश, इंडिया या फिर पाकिस्तान। सही आंसर इस क्वेश्चन का fourth option Pakistan. Khyber pass वो आपका पाकिस्तान में पड़ता है। एक्चुअली खैबर पास पाकिस्तान और अफगानिस्तान को कनेक्ट करता है और ये हिंदू कुश जो माउंटेन रेंज है पाकिस्तान में बहुत फेमस है, वो उसी के थ्रू पास होता है। ये जो आपका खैबर पास है उसी के थ्रू निकलता है ये, और ये इंडिया सॉरी पाकिस्तान और अफगानिस्तान को कनेक्ट करता है।
फिर अगला fifth number, where is Panjshir valley situated? तो पंजशीर वैली कहाँ पर है? Lebanon, Afghanistan, Jammu and Kashmir, Syria आपके ऑप्शन है। सही आंसर है अफगानिस्तान। ये जो पंजशीर वैली है ये आपका हिंदू कुश माउंटेन रेंज है, उसी के पास में पड़ती है ये वैली, और ये है आपका आपका अफगानिस्तान में। फिर अगला क्वेश्चन है six number, the pilgrims of Kailash Mansarovar have to pass through which pass to enter into Tibet. यानी कि जो पिलग्रिम्स होते हैं कैलाश मानसरोवर जिनको जाना होता है तो उनको किस पास से, किस दर्रे से होकर गुजरना पड़ता है तिब्बत पहुंचने के लिए, कैलाश मानसरोवर पहुंचने के लिए। तो जो तीर्थयात्री होते हैं उनको एक्चुअली गुजरना पड़ता है नाथुला पास से। फोर्थ ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। एक्चुअली ये नाथुला पास बहुत इंपॉर्टेंट पास है जो जो पिलग्रिम्स होते हैं कैलाश मानसरोवर के उनके लिए, क्योंकि अगर समझ लीजिए तेरह दिन का टाइम रिड्यूस कर देता है, यानी कि अगर इस पास से होके नहीं जाया जाता है तो पंद्रह दिन का समय लगता है, लेकिन अगर इस पास को यूज़ किया जाता है, अगर इस पास से जाते हैं पिलग्रिम्स तो मात्र दो दिन का समय लगता है। आप समझ लो पंद्रह दिन और दो दिन, कितना बड़ा डिफरेंस आता है। इसी को लेकर कई बार विवाद भी होता रहता है इंडिया और चाइना के बीच में। तो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सेवेंथ नंबर, ये which of the following cities lies to the western most longitude. तो इनमें से कौन सा शहर है जो कि सबसे वेस्टर्न मोस्ट लॉन्गिट्यूड यानी कि भारत में सबसे वेस्टर्न जो लॉन्गिट्यूड है उसमें लाई करता है। तो ये आप ऑप्शन से देखोगे तो ऑप्शन से आप आंसर आराम से बता ले जाओगे। जयपुर, नागपुर, भोपाल, हैदराबाद आपके ऑप्शन है। आप यही समझ लो कि नागपुर आपका पड़ता है ये, ये महाराष्ट्र के अदर, तो ये साउथ में ही आप मान लो। हैदराबाद भी साउथ में पड़ता है, भोपाल आपका ये मध्य प्रदेश में यानी कि इंडिया के बीच में, ठीक है। कभी और वेस्टर्न में तो अभी कुछ आया ही नहीं, वेस्टर्न में सिर्फ एक ही ऑप्शन है जयपुर। तो यही आंसर हो जाएगा आपका पहला पार्ट। आठवां क्वेश्चन है, which one of the following river flows through a rift valley. कौन सी जो नदी है वो रिफ्ट वैली के थ्रू फ्लो करती है। तो रिफ्ट वैली क्या होती है पहले ये आपको समझना ज़रूरी है। तो रिफ्ट वैली एक्चुअली एक स्टीप स्लोप सा बन जाता है, उसी में जो रिवर है वो फ्लो करती है, एक नैरो पास सा बन जाता है, उसी में जो रिवर है वो फ्लो करती है। तो ऐसी तीन इंपॉर्टेंट रिवर हैं इंडिया में जो रिफ्ट वैली से फ्लो करती हैं, और, और वो तीन जो रिवर है वो है नर्मदा, तापी और माही। ये तीन इंपॉर्टेंट रिवर हैं और इसका सही आंसर है सेकंड ऑप्शन नर्मदा, क्योंकि यहाँ पर नर्मदा ही ऑप्शन में दिया हुआ है। फिर है अगला question, Duncan passage is located between. जो डंकन पैसेज है वो किन किन के बीच में लोकेटेड है? तो ऑप्शन है south and little Andaman, north and south Andaman, north and middle Andaman या फिर अंडमान एंड निकोबार। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का साउथ एंड लिटिल अंडमान पहला ऑप्शन। जो डंकन पैसेज है आपका वो साउथ एंड लिटिल अंडमान जो है उनके बीच में है ये डंकन पैसेज।
फिर टेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, India lies in the dash hemisphere. तो option India lies in the northern and eastern hemisphere या फिर southern and eastern hemisphere, northern and western hemisphere या फिर नॉर्दर्न एंड सदर्न हेमिस्फीयर। तो देखिए ये आपका कुछ ग्लोब होता है, हम्म, और ऐसे आपका कुछ लाइनें होती हैं ऐसे करके, हम्म, और जो इंडिया है वो कुछ यहाँ पर लाई करता है, ये जो पार्ट होता है यहाँ पर। तो ये कौन सा पार्ट हुआ, ये पार्ट हुआ आपका नॉर्थ ईस्ट, हुआ कि नहीं? तो आंसर होगा आपका पहला ऑप्शन नॉर्दर्न एंड ईस्टर्न। फिर अगला क्वेश्चन देखिए eleventh number, which of the following mountain ranges in India are the oldest. कौन सी जो माउंटेन रेंजेस हैं सबसे पुरानी है, सबसे पुरानी? तो ऑप्शन है हिमालयाज, विंध्याज, अरावली, सह्याद्री। तो इसका आंसर हिमालयाज बहुत लोग लगा देते हैं, लेकिन आंसर है इसका थर्ड ऑप्शन अरावली। अरावली बहुत इंडिया की नहीं बल्कि वर्ल्ड की one of the most oldest mountain ranges हैं। फिर उसके बाद ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन है कि which of the following sorry which foreign country is closest to Andaman island, यानी कि कौन सी फॉरेन कंट्री अंडमान आइलैंड के सबसे निकटतम है। तो ऑप्शन है आपके श्रीलंका, म्यांमार, इंडोनेशिया, पाकिस्तान। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है कमेंट सेक्शन में। ये question SSC CPO sub inspector ने पूछा गया, तो आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूँ इस सीरीज़ का पहला वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपको आगे और से और वीडियोज़ चाहिए तो सब्सक्राइब करके रखिएगा चैनल को, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी मैं वीडियो पोस्ट करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। हो सके तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, मैं हर आपके डाउट का आंसर ज़रूर दूंगा। धन्यवाद।